वेलो फ्रेंट्स वेलकम बैक टु मैंच आज दिशका बेटियों है फ्रेंट्स आप जो प्यारी सी ठ्रेडिंग देख रहें इतने नीट ट्लीन एंड शार्प बनी हुई आर्ट्स ठ्रेडिंग यह छे महिनों का नतीजा है चेसे महिने भंऊर रिगज से नहीं बालता है कि येजिआ मेले पीपेब कोंग यह सोच ऐना। प्रवन्य में भंवा रंते कंपांग वह को इतता है न में फ्रीट अपना में फ्रीट थे दिर समय कुंद पनेlandsें आप रहाने के बाद उनका देखिए कितना प्यारा सा नतीजा निकला ये भी उनी कस्टमर में से एक हैं इनकी थेडिंग काफी बिगडी हुई दी और 6 मैंनों ने नहीं बनाई और आप नदीजा देख रहे हैं इनकी थेडिंग कितनी अच्छी बन चुकी है अगर जो जाधा गरोध हो चुका था इस ग्रोध पे मैंने क्या करा सबसे पहले मैंने किनारे कि बाल शुक्त आप देख रहें मेरे साइं आई चाहाए विडियो से तो आप भी करना यहीं है कि बढ़़ी थेडिंग हो जै बहुत बड़ी थेडिंग हो जाए तो आप शेप के अंदर बिल्कुल पहले मत जाईए कि आप एक बार में शेप निकाल लेंगे आप हमेशा किनारे किनारे से निकाल लिए और किनारे किनारे से निकाल लिए आपको एक मोटा आइडिया हो जाएगा कि आपकी धर्डिंग की दिशा किस शेप में जा रही है और आप इस पर कितना चुकी हूं आपको सिखाने के लिए आप मेरे प्लेइलिस में चेक कर सकते हैं तो आपको सबसे पहले अपनी गार्लेंड मनाते चलना है और धागा बहुत सोट चलाना है क्योंकि इतनी थर्डिंग होती है तो क्लाइन को पेन भी बहुत जादा होगा इतने बाल निकलाने में को इतनान से बनाई है और यदल किनारे की निकालने और एक्स्टरा बाल काटने आपको एक्स्टरावाण की आप शेप में मिलाता हुए एंगल वाइस काटी एक दम स्ट्रेट नहीं काटने हैं एक अगल बाइस काटना है देजरे करते रहने से आपकी प्रैक्रिटिस हो जाएगी और आपको बहुत अच्छे तरीके से थ्रेडिंग करना आ जाएगा तो फिर इनकी एक थ्रेडिंग कर तरीका तूंक ही अहीं हैं अधिया मैंने छिद्र से जाके बनाइब ड्रेकर कणा तो जरा एक प्रैक्टिकल करें達 लिए करके 한वाजडह को रहे वीडियो देखे आपको सब कुछ आजाएगा आपको प्रैक्टिकल भी उतना ही अच्छी तरह के से करना है और पहले सीधी तरफ जाके दूसरी तरफ जाके दूसरी तरफ बनाते हैं फिर्ट्स आइब्रो बनाने से रिलेड़िट आपको कोई भी कोश्चन हो कोई भी जाली तरह, बघुणक्राद वीडो कोई बघुडेन के करें चाहिंगा और नहीं हमें और वा rocket सार्व फिरा श्र्यार की तरफ जोता हैं। वš प्रकोंटन झाले के Сब्सक्राइब करें नहीं बयुक्त करते हैं। तो सीखते रहें धागा चलाते रहें आराम से और चलाते ज़रते आपको कब थर्डिंग मना आ जाएगा खुद भी पता नहीं चलाएगा कि आपको थर्डिंग मना आ चुका है आप देखिए इंका मैंने बहुत ज़्या बाल नहीं निकाले कि उनको एक्स्ट्रा एक्स्ट्र पालो की थर्डिंग थी इसलिए मैंने सिर्फ इनके एक्स्ट्रा पाले काले हैं तो पर इसे मिलते हैं नए वीडियो में